देवरानी बनी नाकरानी लेकिन इस कल्यूग में है लड़की मानो पठाका है सब हो उश्यार है भूलो मात पठाकों में भी फुसकी पठाके होते है ये है उर्मिला और उसकी बड़ी बहु काविया अब प्रापर्टी के ज्यादा हिस्से ना बटे इसलिए ये दोनों आपस में ये तिगडम लगा रहे है कि नित्यम जो उर्मिला का चूटा बेटा है उसके लिए कोई सीधी साधी बहुले कराए अब देखते हैं इस जिठानी की देवरानी आने की बाद क्या होता है आइडिया, मा जी, मेरे खुराफाती दिमाग में एक सालिट तरकी बाई है हम हमारी ड्राइवर मन मोहन की बेटी रादिका से नित्यम की शादी करा देते हैं वैसे आज तक उसे देखा तो नहीं है लेकिन मन मोहन के मूज से अब तक सिर्फ उसके बारे में ऐसी बाते ही सुनी है जो ये दर्शाती है कि वो एक नंबर की भूली भाली लड़की होगी आँ, काव्या बहु, एकदम सही सुजाव है मैंने उस राधिका की तस्वीर देखी है, मन मोहन ने दिखाई थी एक दिन पड़ी सुन्दर है, शकल से ही सीधी लगती है फिर क्या? काव्या और उर्मिला दोनों भी परिवार वाले एकत्रिद होकर अपनी राय देते हैं जिस सिसर्गोपिनात कहते हैं काव्या का पती पार्थ भी कहता है और हमारे नित्यम के लिए हम और अच्छा रिष्टा भी तो ढूण सकते हैं इतनी जल्द वाजी में ऐसे बड़े-बड़े फैसले नहीं लेने चाहिए पार्थ, तू तो अपना मुबांदी रख ड्राइवर की बेटी है तो क्या हुआ, पैसों से फर्क नहीं करना है हमें हमारे नित्यम के लिए राधिका ही सही है यह देख नित्यम, यह तस्विर खुद ही देख ले तू और सूचो नित्यम, जिस लड़की के बारे में बाते सुनकर ही इतना अच्छा लगता हो वो असलियत में कितनी अच्छी और नेक दिल होगी नित्यम, राधिका और तुम्हारी जोड़ी एकदम बेस्ट है जद दिमाग को न सोच वोज कर स्ट्रेस मत दो साह कर दो जल्दी से पहली नजर में ही राधिका को देख नित्यम को उससे प्यार हो जाता है बाद में मन-महन को राधिका और राधिका की मा सुरेखा को भी बुलवाकर रिष्टा पका हो जाता है शादी के बाद उर्मिला और काव्या राधिका से नाकरानियों की तरह काम करवाते हैं राधिका माई डियर देवरानी मेरे लिए खीर बना दोगी मुझे नाज बहुत मन कर रहा है कुछ मीटा खाने का खीर बनाने के बाद मेरा रूम साफ कर देना और पंको की जालियां भी निकाल देना वो क्या है ना मेरी तब्वे तोड़ी सी खराब है आज इसलिए और रादिका बहु आज तुझे महीने भर के लिए सारे मसाले भी कुटने हैं और चपन भोग पकवान भी बनाने हैं हमारे यहां रही था कि नई बहु के हाथ के बने चपन पकवान को गरीबों में बाड़ दिया जाता है ठीके जिटानी जी ठीके माजी और हा रादिका बहु लगे हाथ जरा रसोय को भी साफ करते ना वो रादिका से इतना आकाम कराते हैं कि वो बिचारी एक मिनिट तक सुकून और शांती से बैटने ही पाती कीचन की खिड़की से बहर से मनमोहन अपनी बेटी को घंटों तक काम करते देखता है और उसके पास आकर कहता है राधिका बेटा दपैर में जाते वक भी तु रसोई में काम कर रही थी दिन के रात हो गए तु पिछले बारा घंटों से रसोई में कड़े होकर काम कर रही है बेटा तुन्हें कुछ खाया पिया की नहीं आप फिक्र मत कीजिये पापा मैं बिल्कुल ठीक हूँ अरे मनमोहन जल्दी हो हमें लॉंडरी जाना है जाये पापा ससूर जी आपको आवाज लगा रहे है बेचरा मनमोहन चाहा कर भी कुछ नहीं कर पाता मही सास उर्मिला और जिठानी काविया राधिका से दिन रात नौकरानियों की तरह काम करवाती ही रहते हैं लेकिन इस कहानी की असली विलन तो खाविया होती है वो अपने देवर नित्यम से कुछ पेपर्स पर साइन कराने ले जाती है देवर जी ये इन पेपर्स पर जरह साइन कर दीजी न फटाफ़ट वो क्या है न, महले में होने वाले उत्सवकी तयारियों के लिए चंदा देने की पेपर्स है इस पर साइन कर दीजी वो क्या है न, पार्थ घर पर नहीं है ससुर्जी भी मंदर गया है नित्यम जो कि नाश्टा कर रहा होता है और किसी से फोन पे बात कर रहा होता है वो तुरंट पैन उठाता है और बिना देखे, पढ़े, समझे वो उन पेपर्स पर साइन कर दिता है यहां करनी है न बावी? हाँ, हाँ, हाँ असल में काव्या, F.T. के पेपर्स पर नित्यम से साइन करा रही होती है और वो पेपर्स पर लिखे गए F.T. पर अपना हाथ रखती है ताकि जल्द बाजी में भी नित्यम की नजर उस पर ना जाए तबी उर्मिला वहां कर क्यों अरे नास पिटी? बहुत साथ वे आसमान पे उड़ रही है ने इन काग्जों को पकड़ कर क्या साइन कराया तुने नित्यम से? अरे कुछ भी तो नहीं माजी, मुँ मौले में उत्सों है न, उससे रिलेटेड पेपर्स है और मैं खुश इस बात से हूँ, क्योंकि हमारा देवरानी को नौकरानी बनाने का प्लान सफल हो रहा है दद ताली काविया ये कहकर चली जाती है, वहीं उर्मिला को उसके बरताव पर शक होने लगता है रसो इस से छुपकर रादे का ये सारा तमाशा देख रही थी दिंकचका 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 रहे आज मैं उपर आसमा नीचे येई, फाइनली, फाइनली, फाइनली नित्यम की एफटी मेरे नाम, कव्यक के नाम इन घरवालों को खबर भी नहीं के इनके पीट पीछे, इनकी साथ रहकर ही मैंने इनकी एफटी अकाउंट्स को अपनी नाम कर लिया है एक बार, उर्मिला काव्या को कुछ पैसे दिती है और कहती है काव्या बहु, ये ले, ये पैसे तेरे ससूर जी ने दिये है इनसे खाना, पिना और बाकी खिलोने खरीद कर अनाथ आश्रम में फिजवा देना नित्यम और पार्थ के पापा को भी कुछ ज्यादा ही दान पुणिय करने का चस्का लगा रहता है क्या करें आब ठीक है, कर दूंगी, दीजे पैसे लेकिन काविया उन पैसों से अनाथ आश्रम में सामान भेजने के बज़ाए खुदी शौपिंग, स्पा और खाना पिना करके घूम फिरके घर आती है और एक दिन में ही सारे के सारे पैसे उड़ा देती है लेकिन वो एक गलती कर देती है कि वो उस सब का बिल अपने पर्स में ही ले आती है और उसे इस बात की खबर भी नहीं रहती अगले दिन और मिला जब काविया से पूछती है काविया बहू, तुमने अनाथ आश्रम में भिज़वा दिया ना सामान जो कुछ भी मैंने कल तुमसे कहा था हाँ, हाँ, मा जी, सब कुछ भेज दिया है अब चिंता मत कीजिए अच्छा, ठीक है बिटा साफ सफाई करते समय राधिका को काविया की अलमारे से एफटी की पेपर्स और उसकी पर्स भी मिलती है और उसे पढ़कर राधिका एकदम से हैरान और दंग रह जाती है ये क्या? इसका मतलब उस दिन जिठानी जी नित्यम जिसे नाश्था करते समय जिन पेपर्स पर साइन करवा रही थी वो कोई मोहले के उत्सव से मिलते जुलते पेपर्स नहीं बलकि एफटी अपने नाम करवाने की पेपर्स थे और और ये क्या? ये बिल ये इतने सारे पैसे जो माजी ने जिठानी जी को दिये थे अनाध हरश्रम के लिए वो सारे पैसे जिठानी जी ने एक ही दिन में खर्च करके उड़ा दिये इतना बड़ा चल किया उन्होंने माजी की साथ? नहीं, अगर मैंने इस बात पे योही परदा डाला और इस बात को छुपाया तो जिठानी जी और भी ज्यादा चल करती रहेंगी मुझे फॉरन जाकर माजी और बाकी घरवालों को ये बात बतानी होगी रादिका जाकर सब को काव्या की सच्चाई बताती है और सब ये देखकर और सुनकर हैरान और हक्का बक्का रह जाते हैं अरा कल मुहे करम जली, तुझे जरा भी शरम नहीं आई शरम की बात तुम कर रही हो और मिला अरा तुमने भी तो इसे का साथ दिया था ना और इसने क्या क्या देखा यार मैंने तुझ रादिका को अनपड़ और सीधी साधी समझा था लेकिन ये तो पड़ी लिखी और समझदार भी निकली काव्या, ये तुमसे एक्सपेक नहीं किया था हमने हमारे घर में ही आस दिन का साथ पाल रखा था और हमें खबर भी नहीं थी लेकिन जाने अनजाने में आपने जिस ड्राइवर की बेटी को बहु बना कर लाया वो एक अच्छी पड़ी लिखी समझदार और एक बहुत ही अच्छी धर्मपत्नी भी है सोरी राधी का बहु मैंने लालज के प्रकोप में और इस कुलक्षणी के बह कावे में आकर नजाने तुम्हे कितना परेशान किया और नौकरानी की तरह तुम से काम करवाया दिन रात लेकिन अब अब से ये काव्या मेरी बहु नहीं मेरी सिर्फ एक ही बहु है और वो है राधी का सिर्फ इतना कहने से नहीं होगा इतना सारा फ्रॉड किया मैं अभी पुलिस को फोन घुमाता हूँ बहु हो या बेटी गुनेगार गुनेगार होता है और सजा तो उसे मिल के ही रहती है तबी अचानक से काव्या चाला किसे एफटी पेपर्स लेकर बाहर की तरफ भागती है मनमोहन काका सबी चिंतित हो जाते हैं पापा क्या हुआ मनमोहन को सबी बाहर गाड़ी की तरफ भागते हैं और देखते हैं कि गाड़ी खाली है और काव्या भी भाग चुकी है मनमोहन अंकल तो आज छुट्टी पह है इसका मतलब वो चोर नहीं भाग गई और इस तरह सब को चकमा देकर काव्या वहाँ से रफ चक्कर हो गई अर्णवार्णोंगार्णोंग्षार्णोंग्षिस झाल-ची को काव्या सब गई काव्या सब चकर हो गई